नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्टेट न्यूज बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ शिवांगी बारिक। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। किसानों की ट्रैक्टर रैली पर संशय बरकरार, पुलिस अधिकारियों से मिलेंगे नेता। मध्य प्रदेश में मिस्टर नर्स को लगी वैक्सीन, अगले दिन टेस्ट हुआ तो निकली कोरोना पॉजिटिव। हनुमान बेनीवाल समर्थकों की गुंडागर्दी, शाहजहांपुर में टोल कर्मियों से की बदसलूकी, बैरियर तोड़ा। और अब खबरें विस्तार से। नए कृषि कानून का विरोध कर रहे किसान आगामी 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली निकालने की तैयारी में है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इस रैली के लिए दिल्ली में घुसने को लेकर फैसला दिल्ली सरकार पर छोड़ा है। इस संबंध में किसान संगठनों ने नेता रैली के लिए मार्ग और इंतजाम पर चर्चा करने के लिए बुधवार को दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश पुलिस के शीर्ष अधिकारियों के साथ में मुलाकात करेंगे। एक किसान नेता ने यह जानकारी दी है। किसानों ने दावा किया है कि इस रैली में हजारों की संख्या में लोग शामिल होंगे। राष्ट्र राजधानी के अलग अलग सीमाओं पर किसान पिछले छप्पन दिनों से तीन कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। कोरोना वैक्सीन के आने से जिस तरफ लोगों ने चैन की सांस ली है, वहीं उससे होने वाले रिएक्शन ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी है। अलग अलग लोगों पर इसका अलग अलग लोगों के इसके रिएक्शन देखने को मिल रहे हैं। मध्य प्रदेश के मांडला में कोरोना वैक्सीन लगने के बाद नर्स की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। नर्स ने एक दिन पहले ही कोरोना का टीका लगवाया था और अगले दिन रिपोर्ट में वो पॉजिटिव पाई गई। नर्स जिला हॉस्पिटल में कार्यरत है। कुछ दिन से नर्स की तबीयत ठीक नहीं थी, उसे सर्दी खांसी की शिकायत थी। नर्स ने कोरोना का रैंडम टेस्ट करवाया, जिसमें उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। डॉक्टर विजय मिश्रा का कहना है कि जिला अस्पताल की एक नर्स को कोरोना वैक्सीन लगी, तबीयत ठीक न होने पर जब टेस्ट करवाया तो वह पॉजिटिव निकली। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के संयोजक एवं नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल के समर्थकों ने मंगलवार शाम को शाहजहांपुर टोल नाके पर जमकर तोड़फोड़ की और उत्पात मचाया। आरोप है कि इस दौरान बेनीवाल समर्थकों ने एक टोल कर्मी को थप्पड़ भी मार दिया, जिसके बाद खुद हनुमान बेनीवाल अपने समर्थकों को समझाइश कर उन्हें शाहजहांपुर बॉर्डर पर चल रहे धरना स्थल पर ले गए। जानकारी के अनुसार मंगलवार को शाम को जयपुर से दिल्ली की ओर जा रहे सांसद हनुमान बेनीवाल के काफिले में शामिल करीब आठ से दस गाड़ियों में से सबसे पहले बेनीवाल की गाड़ी निकली। इसके बाद में एक एक कर अन्य गाड़ियां निकली। इस दौरान लास्ट में दो वाहन रह गए थे, तभी इलेक्ट्रॉनिक बैरियर गिर गया, जिससे नाराज बेनीवाल समर्थकों ने गाड़ी से उतरकर टोल पर जमकर उत्पात मचाया।
हरनावदा शाहजी कस्बे सहित आसपास का क्षेत्र बुधवार शाम घना कोहरे से छाया रहा। कोहरे की वजह से सड़क पर चलने वाले राहगीरों को भी काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। दोपहिया वाहन एवं चार पहिया वाहन को घने कोहरे की वजह से अपनी लाइट जलाकर निकलना पड़ा। साढ़े ग्यारह बजे तक कोहरे ने अपना सितम ढाया, जिसके बाद में सर्दी से बचने के लिए लोग अलाव तपाते नजर आए। साढ़े ग्यारह बजे बाद धूप निकलने पर लोगों ने राहत की सांस ली। बारह में प्रदेश अध्यक्ष रोहित नायक, सरकार विश्व रक्षक नायक सेना ने बताया कि नायक समाज की संपन्न बैठक संपन्न हुई, जिसमें मांगीलाल नायक को प्रदेश कार्यकारिणी के अनुसार जिला अध्यक्ष अखिल भारतीय विकास परिषद का बनाया गया है। जिला अध्यक्ष रामदयाल नायक, नवयुवक मंडल व प्रदेश अध्यक्ष रोहित नायक सरकार ने बताया कि समाज में जो कुकृत्यां फैल रही है, इससे हमें उनका साथ मिलकर दूर करना है और समाज के अनेक प्रकार की समितियों, दल बनाए जा रहे हैं। ये सब युवा शक्ति को आगे बढ़ाने के लिए समाज में अनेक प्रकार के संकट से सामना कर सके। नवनियुक्त अखिल भारतीय जिला अध्यक्ष ने बताया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष भंवरलाल नायक व प्रदेश अध्यक्ष नारायण नायक का दिल से आभार व्यक्त करता हूं, जो मुझे इस पद पर नियुक्त किया। मंडावरा कस्बे के निकटवर्ती ग्राम गुहाला में स्थित श्री कृष्ण गौशाला में मंगलवार को गौभक्तों ने गौ सवामणी कर गौ सेवा करने का संदेश दिया। इस अवसर पर नीमका थाना गौरक्षक दल ने तहसील अध्यक्ष व समाज सेवी राम किशोर कुमावत ने कहा कि गौ सेवा ही सर्वप्रिय सेवा है, इससे सभी दुखों का निवारण होता है। अंत में वर्तमान में मनुष्य को चाहिए कि गौ सेवा करे। कुमावत ने बताया कि गौ सवामणि रेनवाल के गौ भक्त एवं समाज सेवी लक्ष्मी नारायण कुमावत एवं स्थानीय गौभक्त के सहयोग से की गई है। मंडावरा निकटवर्ती ग्राम गुड़ा में हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी 14 से 31 जनवरी को पशु कल्याण पखवाड़ा मनाया जा रहा है। इस दौरान ग्राम गुड़ा डहर की ढाणी कुताकाला में एक आवारा गाय का अगला पैर टूट जाने से पोंक में पशु चिकित्सालय के डॉक्टर प्रदीप महला ने शल्यक्रिया द्वारा इलाज किया, जिसमें राजेंद्र सैनी, विनोद सुशील और दिनेश ने सहायता की। युवा नेता ब्रह्मदत्त मीणा ने बताया कि डॉक्टर महिला अक्सर निराश्रित पशुओं का इलाज करने के लिए तत्पर रहते हैं। इन्हें इस काम के लिए ब्लॉक केवल पर लेवल पर सम्मानित किया जा चुका है। तो वहीं श्रीगंगानगर के घड़साना में सिखों के दसवें गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह की तीन सौ चौवनवीं जयंती घड़साना स्थित मुख्य गुरुद्वारे में धूमधाम से मनाई गई। इस अवसर पर आयोजित अखंड पाठ का समापन हुआ। इसके बाद में कीर्तन और अरदास से सत्संग को निहाल किया गया। इस अवसर पर बाबा पूर्ण सिंह ने गुरु गोविंद सिंह के जीवन पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि वे बचपन से ही क्रांतिकारी थे। उन्होंने अपनी कथा को खुद ही बयां किया।
उन्होंने किसी की गुलामी बर्दाश्त नहीं की। उन्होंने श्रद्धालुओं को संदेश देते हुए कहा कि आप भी गुरु गोविंद सिंह जी के जीवन और उनके उपदेशों को अपने जीवन में अपनाएं। इस दौरान कार्यक्रम में नई मंडी घड़साना सरपंच संदीप डिल्लो, उप जिला प्रमुख नक्षत्र रमाणा, अनूप सिंह रामगढ़िया, मंजीत सिंह छिपा सहित कई गणमान्य लोग भी उपस्थित रहे।
ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਸਮ- ਸਮਸਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਸਜਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਲੰਗਰ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਬਲੀਦਾਨ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਲਈਏ ਤੇ ਉਸ ਸਮਾਜ, ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਾਗੂ ਕਰੀਏ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਕੌਮ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ।
नागौर नगर परिषद में मनोनीत हुए कांग्रेस के वार्ड नंबर 35 से पार्षद का आज बाबा की दरगाह पर भावशा मास्टर अब्दुल रहीस कार्यालय में वार्डवासियों ने स्वागत किया। फूल मालाओं से उनका स्वागत किया गया और साथ ही नगर परिषद में कांग्रेस का बोर्ड बनाने की अपील की। वार्ड नंबर 35 में मकबूल अहमद अंसारी ने कहा कि कांग्रेस के कर्मठ कार्यकर्ता हैं और कांग्रेस की रणनीति के वाहक है। सभी वार्डवासियों ने आने में दल की ताकत बढ़ा दी है और निगम में शहर हित के लिए जोर शोर से आवाज बुलंद कर दी जाएगी। संगठन ने आप लोगों पर जो भरोसा दिखाया है, आप उस पर खरा उतरेंगे, उस पर सभी खरा उतरेंगे और भरपूर प्रयास करेंगे और पार्टी को मजबूत बनाएंगे। बावड़ी मंडल संयोजक लेखराज तंवर ने बताया कि चौहटन खंड की बावड़ी मंडल में ग्राम गुमाने का ताले की बैठक आज संपन्न हुई। इस बैठक को संबोधित करते हुए जिला संघ चालक खरीबदास बोथारा ने बताया कि अयोध्या में बनने वाले भव्य श्री राम मंदिर निर्माण के लिए मकर संक्रांति से लेकर माह पूर्णिमा तक देशव्यापी निधि संग्रह एवं जन जागरण महाअभियान चलाया जाएगा। इस हेतु अपने जो भी प्रत्येक ढाणी तक पहुंचकर हमें मंदिर निर्माण हेतु व्यक्ति की सहभागिता सुनिश्चित करनी होगी। 500 वर्ष के लंबे समय से संघर्ष एवं 4 लाख से अधिक लोगों की बलिदान की परिणाम स्वरूप श्री राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त हुआ है। इसके लिए हमें परम सौभाग्य से अब राम काज करने जो भी सुअवसर प्राप्त हुआ है, इसे हमें अवसर और तन मन धन से लाभ होना चाहिए।
जोधपुर ज़िले के तीवरी कस्बे में एक युवक ने अपनी दुकान में फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। आत्महत्या करने के कारणों का खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है। सूचना मिलने पर मथानिया थाना पुलिस मौके पर पहुँची। मृतक रमेश दर्जी पंचाला खुर्द गाँव का निवासी था और तीवरी में दुकान किराए पर लेकर सिलाई का कार्य करता था। फ़िलहाल मथानिया थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। फ़िलहाल स्टेट न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए DPK NEWS. नमस्कार।
अब हर खबर आपके मोबाइल पर। लॉगिन कीजिए www.dpknewsindia.com हमारी वेबसाइट पर आपकी।